Welcome to my YouTube channel. आज हम जो रेसिपी बनाने वाले हैं, वो रेसिपी है लहसुन के कोफ्ते, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बारिश और ठंड यानी सर्दी के मौसम में आप इसे कुछ ही मिनटों में बना के खा भी सकते हैं। तो इसे, जिसे बनाना नहीं आता ना, वो भी आसानी से वीडियो देख के बना सकता है। तो चलिए लहसुन के कोफ्ते की रेसिपी शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले उबले हुए आलू चाहिए, जिसे मैंने उबाल के अच्छे से छील लिया है और यहाँ लूँगी मैं एक कटोरी मटर। मटर ऑप्शनल है, सर्दियों में के मौसम में वैसे आसान से मिल जाते हैं। और मसाले में हम लेंगे अमचूर पाउडर, लहसुन साबुत, मैंने लहसुन को अच्छे से छील लिया है, सौंफ, साबुत धनिया, काजू, गरम मसाला, चाट मसाला और हींग। और अब हम सबसे पहले आलू को अच्छे से मैश करेंगे। हमें कद्दूकस करना है आलू को। इसमें मतलब किसी पक, किसी तरह का कोई मोटा दाना या टुकड़ा नहीं रहना चाहिए। हमें हाथों से भी अच्छे से मैश कर सकते हैं। तो मैं सारे आलूओं को अच्छे से मैश कर लूँगी। और उसके बाद जो हमने साबुत धनिया लिया है उसे हमें क्रश करना है। तो इसे मैं कूट कर अच्छे से क्रश कर दूँगी। इसका कोई पाउडर फॉर्म नहीं करना, सिर्फ हमें इसे क्रश करना है कूट के, मतलब इसका दो टुकड़ी करना है। तो हमारा देख सकते हैं धनिया क्रश हो चुका है। अब उसी में हम लहसुन को बारीक बारीक कूट देंगे। तो लहसुन को बारीक बारीक ही कूटेंगे, हमें इसका पेस्ट नहीं बनाना, आप ध्यान रखें, क्योंकि पेस्ट बनाने से वो जो फ्लेवर है लहसुन का वो इतना अच्छा नहीं आता है। उसके बाद हम मसाले की तैयारी करेंगे। मसाला बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालूंगी। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद एक चौथाई राई जीरे जीरा डालेंगे और जब राई जीरा तड़कने लगे तब हम थोड़ी सी हींग और जो हमने सौंफ और जो धनिए को हमने दरदरा कूटा था वो ऐड करेंगे। और अब हम फ्लेम को एकदम स्लो रखेंगे, हमें गैस के फ्लेम को ना मीडियम रखना है ना हाई। और यहीं हम मटर ऐड करेंगे। तो आ, मटर मटर के साथ ही हम इसमें लहसुन ऐड करेंगे। तो मटर, लहसुन और जीरे का इनका तड़का लगा के उसके बाद से अच्छे से मिक्स करना है। और मटर को हमें सॉफ्ट करना है, हमें पूरा नहीं पकाना है। तो सॉफ्ट करने के लिए, जल्दी सॉफ्ट करने के लिए यहाँ डालूँगी स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इन सबको मिक्स करके हमें अच्छे से मिक्स करना है। और नमक से, नमक के पानी से हमारे मटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। तो दो मिनट के लिए हमें इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम फ्लेम पर ढक्कन लगा के इसे पकाना है। तो दो मिनट बाद हम चेक करेंगे तो हम देखते हैं कि हमारा जो मटर है वो थोड़ा सॉफ्ट हो चुके हैं। तो फिर हम अच्छे अच्छे से हिला देंगे, क्योंकि नमक की वजह से हमारे मटर थोड़ा जल्दी सॉफ्ट हो गए हैं। अब हमने जो आलू को क्रश किया था, कद्दूकस किया था, वो ऐड करेंगे।
और यहाँ पे जो आलू ऐड करते हैं हम हम मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ लूँगी गरम मसाला, आधा एक चौथाई चम्मच काजू, अमचूर पाउडर एक चम्मच और चाट मसाला आधा चम्मच, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। और आप मसालों को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने जो आपको बताया है आधा चम्मच एक चम्मच वही डालें, नहीं। आप अपने अकॉर्डिंग अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा मसाले डाल सकते हैं और सभी मसालों को अच्छे से हिलाना है। और जब हम मसाला डालें तब गैस को हमें बंद कर देना है, मतलब हमें मसाला नहीं सेकना है। और बस हमें जो हमने तड़का लगाया था मटर सॉफ्ट किए, उसके बाद हमें गैस बंद कर देना है और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया। तो सभी मसालों को हमें आलू मटर में अच्छे से मिक्स करना है और मिलाना है। अब हम मसाले को ठंडा होने के लिए रख देंगे और अब कोफ्ते बनाने के लिए बेसन का घोल बनाएँगे। तो यहाँ लूँगी मैं एक कटोरी बेसन और इसमें डालूँगी मैं स्वाद के अनुसार नमक। नमक भी आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालें। और यहाँ पे डालूँगी मैं दो चुटकी के करीब बेकिंग सोडा। तो आप बेकिंग सोडा ज़्यादा ना डालें, बिल्कुल कम मात्रा में, और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छा सा पेस्ट बनाना है। इसमें कोई गिठान या लम्स ना रहे, इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के ही हमें घोल को तैयार करना है। तो आप ध्यान रखें, बेकिंग सोडे से आपके जो कोफ्ते हैं वो फूले फूले और बड़े बड़े बनेंगे और जो बेसन का जो परत होती है ना वो थोड़ी सॉफ्ट बनेगी, इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा ऐड किया है। तो हम इसको अच्छे से घोल बना लेंगे, एक सॉफ्ट सा बैटर बनाना है हमें बेसन का। तो आप देख सकते हैं हमारा एक सॉफ्ट सा बैटर बनके तैयार है। तो अब हम हमारे जो हमने आलू का मसाला ठंडे के लिए नहीं रखा था वो देखते हैं कि वो ठंडा हुआ या नहीं। तो हमारा मसाला भी ठंडा हो चुका है। तो अब हमें इसकी छोटी-छोटी बोल बनानी है। आप चाहें बड़ी छोटी अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो मैं यहाँ मीडियम साइज़ की बोल बनाऊंगी, ना छोटी ना बड़ी। तो इसे गोल गोल हमें बोल बनाना है और इस तरीके से मैं सारी सारे मसाले की पहले सबसे पहले बॉल बना के तैयार कर लूँगी। तो देख सकते हैं मैंने सारी मसालों की बॉल बना के तैयार कर लिया है और साइड में हम तेल चढ़ा देंगे। आ, तो अब सबसे पहले बॉल्स को हमने जो घोल बनाया है, बैटर बनाया है बेसन का, उसमें डिप करेंगे। और इसे जो हमारा आलू का मसाले की बॉल है उस पर चारों तरफ अच्छे से मसाला बेसन का घोल लगाएंगे और इसे फ्राई करेंगे। ध्यान रखें गैस का फ्लेम पहले आप अच्छा तेल को गर्म कर लें, फिर उसे मीडियम करें, नहीं तो अगर आप हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे तो ये जल भी सकते हैं और अच्छे से पकेंगे नहीं अंदर तक। तो हमें अच्छे से मीडियम फ्लेम पे ही इन्हें पकाना है। और आप देख सकते हैं इसका जो साइज़ है वो बड़ा होगा क्योंकि हमारे बेकिंग सोडे से जो कोफ्ते हैं वो बड़े और फुले फुले बनेंगे।
तो इसी तरीके से आप सारे कोफ्ते को बना के तैयार कर सकते हैं और इनसे बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे घर पे कुछ ही मिनटों में बना के तैयार भी कर सकते हैं और सभी को खिला भी सकते हैं। तो इसी तरीके से आप इसे अच्छा सा फ्राई कर लें जब तक गोल्डन कलर आए तब तक। ये देख सकते हैं हमारा कोफ्ता बनके तैयार है और इसी तरीके से मैं सारे कोफ्ते तैयार कर लूँगी। अगर आप चाहें कि हमें अभी नहीं खाना या किसी को बाद में खाना है तो आप इसे आधा फ्राई कर लें और आधा कच्चा रहने दें। जब खाना हो तब इसे वापस डीप फ्राई कर लें, तो ये उस टाइम भी गर्म भी रहेंगे और खाने में भी टेस्टी होंगे।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो please please like share comment करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगली रेसिपी कौन सी?